हेलो दोस्तों, मैं राहुल कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों <clears throat> जैसे कि पिछली क्लास में हमने Integration शुरू किया था और Integration के बारे में हमने उसके बेसिक्स फार्मूलों को डिस्कस किया था और बेसिक फार्मूलों पर ही हमने कुछ क्वेश्चन को किया था। तो दोस्तों थोड़ा सा मैं पीछे का रिवाइज कराते हुए आज शुरू करूंगा Integration का एक बहुत ही महत्वपूर्ण सेगमेंट जिसे बोलते हैं substitution method by substitution method. ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले एक क्वेश्चन ले लेते हैं जो पिछले ही फार्मूले पर होगा। देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बोर्ड में ये कभी आ भी जाता है कभी कभी। तो ये होता है integration of x upon m plus m upon x की पावर टू। इसको हमें दोस्तों इंटीग्रेट करना है। तो दोस्तों इसमें बेसिक हम लगाएंगे। बेसिक क्या है हमारा, सबसे पहले हम यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पर हमारा a plus B का होल स्क्वायर बन रहा है। तो सबसे पहले हम उसी आइडेंटिटी को यूज करते हुए इसको हम थोड़ा एक्सपेंड करेंगे। तो देखो, तो सबसे पहला a square plus b square plus two a और b plus two a b से इसको हमने एक्सपेंड कर दिया। अब थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, ये इससे कैंसिल और ये इससे कैंसिल। तो यहां पर integration of x square upon m square plus m square upon x square और प्लस टू और यहां पर हमारा dx। ठीक है दोस्तों, तो जैसे ही अगर आपको याद होगा <coughs> याद होगा तो ये Integration हमारा थ्री टर्म्स में बन गया, एक दो तीन। तो मैंने बताया था जब भी Integration इस, इस वाली फॉर्म को ग्रहण कर लेता है तो हम क्या करते हैं, अलग अलग Integration कर लेते हैं हर टर्म का। तो देखो दोस्तों इसका कितना हो जाएगा, integration of x square upon m square d x plus इसका कितना होगा m square upon x square, ये होल Integration और टू का Integration. आशा करता हूं दोस्तों ये स्टेप आपको समझ में आया होगा। अब यहां एक बात देखने वाली है कि दोस्तों ये जो हमारा यहाँ पे कांस्टेंट क्या है हमारा वन अपॉन एम स्क्वायर और यहाँ पर कांस्टेंट कितना है एम स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, तो इन्हीं को हम बाहर निकाल लेते हैं। तो वन अपॉन एम स्क्वायर और integration of x square plus यहाँ पर एम स्क्वायर और <coughs> Integration ऑफ एक्स स्क्वायर और यहाँ पर ये कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा और Integration वन। ठीक है दोस्तों, तो ये कितना हो जाएगा by using integration of x raise to the power n का कितना होता है x की power n plus one upon n plus one. तो इसी को यहाँ पर हम लगाएंगे तो ये कितना हो जाएगा one upon m square तो यहाँ x cube upon three plus m square, तो दोस्तों ये कितना हो जाएगा, माइनस वन अपॉन एक्स। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर टू और वन का कितना हो जाएगा दोस्तों, एक्स। इसको थोड़ा सा हम एडजस्ट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, x cube upon three m square, ये एम स्क्वायर और minus m square by x और प्लस टू एक्स और प्लस सी। तो ये दोस्तों इसका आंसर आ जाएगा। बहुत अच्छा सवाल था, मुझे इंपॉर्टेंट लगा तो मैंने आपसे आपको करा दिया है, इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन है ये। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बढ़ते हैं आगे। तो <clears throat> दोस्तों जैसे मैंने कहा था क्लास के स्टार्टिंग में, आज हम स्टार्ट करेंगे Integration का एक, एक अगला स्टेप, एक नया मेथड। वो मेथड होगा, हिंदी में इसको कहेंगे प्रतिस्थापन विधि द्वारा समाकलन और इंग्लिश में कहेंगे इसको Integration बाय सब्स्टिट्यूशन मेथड। ठीक, तो शुरू करते हैं। इसका कॉन्सेप्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और मोस्टली जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं इसी मेथड से आते हैं। जो लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं, मान के चलो कोई चार नंबर का या तीन नंबर का क्वेश्चन होता है, वो इसी मेथड से आता है। तो यहाँ पे मैं हेडिंग डालता हूँ सब्स्टिट्यूशन मेथड, सब्स्टिट्यूशन मेथड, प्रतिस्थापन विधि। ठीक है दोस्तों, <clears throat> देखो सब्स्टिट्यूशन का मतलब ये होता है कि हमारा जो भी फंक्शन, अगर हमारे फंक्शन में जो भी एलिमेंट हमारा स्टैंडर्ड को क्या करेगा, बिगाड़ेगा, तो उसकी जगह हम एक अलग वेरिएबल को क्रिएट करेंगे और उसको हटा देंगे। सब्स्टिट्यूशन का मतलब होता है कि हमारे पास सपोज करो कि ये मार्कर मेरी हथेली पर है, तो मैंने क्या करा, अगर मुझसे सब्स्टिट्यूशन का मतलब होता है कि मैं इसको हटा दूँ और इसकी जगह दूसरा रख दूँ, तो कहा जाएगा कि इस वाले मार्कर ने इस वाले मार्कर को इस जगह से सब्स्टिट्यूट कर दिया, यानी कि प्रतिस्थापित कर दिया। तो इसी मेथड में, इसी विधि को हम क्या बोलते हैं, सब्स्टिट्यूशन मेथड। मैं दो चार पहले एग्जांपल ले लूं, फिर उसके बाद ये मेथड अपने आप क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं। तो हमने एग्जाम्पल से ही इस इस विधि को हम समझेंगे। इस विधि में कुछ नहीं करना, जो स्टैंडर्ड को हमारा डिस्ट्रॉय करेगा, जो भी एलिमेंट हमारे फंक्शन में आ, हमारे फंक्शन में क्या करेगा, स्टैंडर्ड को बिगाड़ेगा, उसकी जगह हमें कुछ नया वेरिएबल रखना है जो हमें स्टैंडर्ड फॉर्म दे दे। देखो पहला एग्जाम्पल देखो, Integration ऑफ, बहुत छोटा एग्जाम्पल है। अगर वो हमसे ये कराए कि साइन A t, sine A x और यहाँ पर डी एक्स। ठीक है दोस्तों, तो अगर हमसे अब यहाँ पे मैंने बताया था कि स्टैंडर्ड अगर जो वेरिएबल बिगाड़ रहा होगा उसी को हम एलिमिनेट करेंगे। अब एक बात समझो, मैंने आपको Integration इसका पढ़ाया कि Integration ऑफ साइन एक्स, तो ये कितना होता है माइनस कोस एक्स। ठीक है दोस्तों, तो इसके Integration में हम क्या काम करते हैं कि यहाँ पर हम यहाँ ऑब्जर्व कर रहे हैं कि x की पावर वन है और इसका कोफिशिएंट भी वन है, लेकिन यहाँ देखो यहाँ x की पावर वन तो है लेकिन इसका कोफिशिएंट हमारा कुछ है, यानी कि वन नहीं है, वन से अलग कुछ है। तो हमने क्या काम करना है कि अब हमें पता चल गया कि इस पूरे फंक्शन के स्टैंडर्ड को इस वाले एलिमेंट ने क्या करा, बिगाड़ दिया। ठीक है, तो इसी को हम कुछ नए वेरिएबल के साथ मान लेंगे। जैसे पूरा प्रॉपर है इसका तरीका करने का, हम ये मानेंगे let a x equal to t. ठीक है दोस्तों, तो Integration अब यहाँ पे इसका डिफरेंशियल किया जाएगा। डिफरेंशियल किसके रूप में किया जाएगा, किसके रेस्पेक्ट में किया जाएगा, एक्स के ही रेस्पेक्ट में किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो डिफरेंशियल किया जाएगा वो एक्स के रेस्पेक्ट में करना है। देखो पूरा प्रोसेस बता देता हूं, फिर ये हम डायरेक्ट करेंगे। तो d over d x a x और यहाँ पर d over d x और यहाँ पर t, तो ये कितना हो जाएगा a और d over d x, x का कर रहे हैं यहाँ पर, और यहाँ हो जाएगा d t over d x. तो ये दोस्तों ये तो वन होएगा पूरा, तो a इक्वल टू कितना हो जाएगा d t upon d x. इसको इधर करेंगे तो ए डी एक्स बराबर डी टी, तो डी एक्स बराबर कितना हो जाएगा डी टी बाई ए। तो दोस्तों हमें एक बात नजर आ गई कि जहां हमारा, क्योंकि हमने इसकी जगह टी माना था, तो क्या हुआ कि <clears throat> जो हमारा डी एक्स है उसकी जगह तो हम लिख देंगे डी टी बाई ए, और जहां हमारा ए है, ए एक्स है, उसकी जगह हम कितना लिख देंगे टी। ठीक है दोस्तों, तो अब हमारा सवाल देन जो हमारा सवाल कन्वर्ट हुआ वो हुआ साइन टी और यहां पर डी टी बाई ए। ठीक है दोस्तों, तो यहां पे कितना आ जाएगा वन अपॉन ए और यहां पर साइन टी और यहां पर डी टी। अब देखो दोस्तों ये हमें स्टैंडर्ड मिल गया, ये जो वेरिएबल था इसकी पावर भी वन हो गई और इसका कोफिशिएंट भी वन हो गया। अब हमारे पास इसका डायरेक्ट आंसर है, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस के one upon a cos t और टी की जगह हम वैल्यू रख देंगे minus one upon a cos a x और यहाँ पर प्लस सी। तो मैं कहूंगा अगर ये हो जाएगा सी, मैं कहूंगा कि अगर हमारे पास साइन का, साइन ए एक्स का Integration कितना होता है minus one upon a cos a x. ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। कुछ और एग्जांपल ले लेते हैं और अच्छे एग्जांपल पे बात करते हैं। देखो अच्छा, इसी इसी को अगर इस रूप में कहे कि Integration of Sine a x plus b. असली सवाल यहां से बनता है, ठीक है दोस्तों, क्योंकि <clears throat> असली सवाल हमारा यहां से बनता है। तो इसी का सेम प्रोसेस यही होगा। इसमें ये जो b आ रहा है ये ज्यादा दिक्कत नहीं देगा, क्योंकि डिफरेंशियल होने पर इसकी वैल्यू जब इसको यहाँ पे डिफरेंशिएट कर रहे होंगे तो d कितना, b कितना हो जाएगा हमारा जीरो। तो इसका आंसर कितना आएगा दोस्तों, ये आएगा minus one upon a cos a x plus b और प्लस सी। ये दोस्तों इसका आंसर है। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। ठीक है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बात करते हैं आगे। ठीक है दोस्तों, तो देखो कुछ और अच्छे सवाल। सब्स्टिट्यूशन मेथड इतना इंपॉर्टेंट मेथड है कि इंटी अगर ये किसी को नहीं आया तो Integration में मैं ये मानता हूं वो कम से कम अपना 80 प्रतिशत सवालों को छोड़ देगा अगर ये आपको नहीं आया। ठीक है दोस्तों, कुछ और अच्छे क्वेश्चन देखो, ये आपके लिए काम है। आ, देखो अभी मैंने जो आपको पढ़ा रखा है, जिसका मैंने स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड Integration में बात करी थी कि इनके स्टैंड इनके स्टैंडर्ड Integration हमको याद रखने हैं, वो कौन कौन से हैं। देखो एक तो आपसे मैंने ये कहा था कि इसका याद रखना है, ठीक है, एक कहा था आपको इसका याद रखना है क्योंकि ये स्टैंडर्ड है। अब इसके बाद देखो दोस्तों, यहां पे बात देखो, ये आ गया टेन एक्स। टेन एक्स का मैंने Integration नहीं बताया था आपको, ठीक है, मैंने Integration स्टैंडर्ड फॉर्म में इन टेन का नहीं बताया था, मैंने बताया था सेक स्क्वायर का। तो दोस्तों एक तो हमें इसका करना है, एक हमें कोट एक्स का Integration करना है, ठीक है, एक हमें सेक का करना है Integration, और एक हमें कोसेक का Integration करना है। हालांकि ये जो ट्रिग्नोमेट्री की छह रेशो है, छह में से केवल दो का ही हमें पता होता है Integration, लेकिन ये बात की जो छह चार आ जाती हैं, एक दो तीन चार, इनका Integration इस सब्स्टिट्यूशन मेथड से ही निकाला जाता है। ठीक है दोस्तों, इसी वजह से मैंने फर्स्ट क्लास में हमने इनका Integration आपको नहीं बताया होगा, आप देखना वीडियो। ठीक है दोस्तों, तो आज हम स्टार्ट करेंगे इसी मेथड से। सबसे पहले टेन एक्स का Integration हम निकालेंगे इसी मेथड से, सब उसके बाद कोट का, फिर सेक का और फिर कोसेक का। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं आज का ये सवाल। तो देखो दोस्तों, हमने क्या काम करा कि integration of tan x d x, ठीक है दोस्तों, तो हम इसको लिख सकते हैं sine x upon cos x और यहां पर डी एक्स, ठीक है दोस्तों। तो हमने क्या काम करा, देखो अब क्या <clears throat> यहां पे हमें यही बात सीखनी है कि इस सब्स्टिट्यूशन मेथड में क्या चीज हमें माननी है और क्या चीज डिफरेंशियल लेने के बाद जो चीज मानते हैं उसका डिफरेंशियल करते हैं और डिफरेंशियल के बाद इसको और जो मानी गई चीज जो प्राप्त होगी उसको कौन सब्स्टिट्यूट कर देगा, कौन प्रतिस्थापित कर देगा, ये चीजें हमें माननी है। देखो अगर मैं, आप एक बात देखो कि इस dx को इसके साथ ही तो मल्टीप्लाई में माना जाएगा भाई, ये जो मल्टीप्लिकेशन का रूल होता है वो यही तो होता है कि c की गुणा a में और d की गुणा b में, तो यही होता है कि dx की गुणा हम इसमें मानेंगे। तो हम जो इसमें मानेंगे, जो फंक्शन हमें सब्स्टिट्यूट करना है वो करना है cos x को, तो यहाँ पे cos x बराबर t, ये हम ये मान लेंगे। अब डिफरेंशियल, डिफरेंशियल किसके रेस्पेक्ट में, x के रेस्पेक्ट में, तो ये कितना हो जाएगा माइनस साइन x और यहाँ पर dx बराबर dt, यानी कि साइन x dx बराबर माइनस dt। ठीक है दोस्तों, तो मेरा कहने का मतलब है यहां से हमें ये चीज पता कर लग गई कि जहां हमारा cos x है उसकी जगह तो t रख दो और जहां हमारा sin x dx है उसकी जगह हमें माइनस के dt रखना है। ठीक है दोस्तों, तो यहां पे i हमारा कितना बन जाएगा, I stand for integration, तो ये माइनस के dt minus dt upon t। ठीक है दोस्तों, इसको थोड़ा सा ऐसा लिख सकते हैं हम वन अपॉन टी और यहाँ पर dt। ठीक है दोस्तों, तो ये कितना हो जाएगा माइनस के log t और ये कितना हो जाएगा, देखो इसे आगे देखते हैं, तो देन I बराबर कितना हो जाएगा, यहां से I बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, माइनस log और t की जगह हम क्या रखेंगे cos x। ठीक है दोस्तों, t की जगह कितना आ जाएगा cos x। तो अब एक फार्मूला और याद रखना आप, इसका एक थोड़ा सा ये देखो log वन अपॉन ए, ये फार्मूला log की प्रॉपर्टी है ये, तो वो होता है माइनस log a base e, जो बेस यहाँ होगा वही बेस यहाँ होगा। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं log वन अपॉन cos x, तो ये हो जाएगा log sec x। तो ध्यान रखना दोस्तों प्लस c। तो इसको एज अ फार्मूला हम ट्रीट करेंगे क्या, कि अगर हमसे दैट्स मीन कि अगर हमसे tan x का इंटीग्रेट कराए तो tan x के दो फार्मूले होते हैं, कौन कौन से, log sec x या log cos x। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। एक बात और कि <clears throat> अगर मान ये तो अब देखो यहाँ पे क्या है, ये x की पावर वन है और कोफिशिएंट भी इसका वन है, तो ये हमारा अभी क्या है, इसको स्टैंडर्ड ही हम मानेंगे। लेकिन अगर, अगर इस टाइप का ये आ जाए, आ, मैं यहां बता देता हूं इसको, अगर वो हमसे इसका कराए integration of tan a x plus b, ठीक है दोस्तों, मैंने कहा अगर यह tan ए एक्स का कराए तो कुछ नहीं है, यहां पे वही प्रोसेस हम यह लगेगा, इसको टी मान लेंगे। देखो किस, किस तरह से होगा, तो आई, आई बराबर, तो यहाँ पे let a x plus b equal to t. ठीक है दोस्तों, तो ये कितना हो जाएगा, डिफरेंशियल x के रिस्पेक्ट में करेंगे, ए डी एक्स बराबर डी टी, तो डी एक्स बराबर कितना हो जाएगा डी टी बाई ए। तो हमारा जो फंक्शन I बराबर कितना बन गया, देखो <clears throat> tan t हो गया और डी एक्स की जगह डी टी बाई ए, तो ये कितना हो जाएगा वन अपॉन ए और यहाँ पर tan t और यहाँ पर डी टी, तो ये कितना हो जाएगा वन अपॉन ए, और tan का अभी हमने पढ़ा, या तो इससे लगा लो या इससे कर लो, तो ये हो जाएगा log sec t plus c, तो यानी कि minus one up sorry one upon a log sec t की जगह क्या माना था, a x plus b plus c, यह हो गया Integration. ठीक है दोस्तों, तो ये Integration हमारा किसका हुआ, tan a x plus b. दोस्तों आपको एक सलाह देना चाहूंगा कि आप इसका tan x का Integration ना याद रखकर, ये याद है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको Integration इस वाले का रखना ही रखना है याद, इसको एज अ फार्मूला हम यूज करेंगे। इसको थोड़ा सा अगर हम ऑब्जर्व करें कि अगर मैं ए की जगह वन रख दूं और बी की जगह जीरो रख दूं, ए की जगह वन बी की जगह जीरो रख दूं, तो हमें यही फार्मूला मिल जाता है। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। सब्स्टिट्यूशन मेथड सबसे ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको ये देखना है कि मुझे क्या चीज़ को मानना है और उसे मानने के बाद सवाल में कौन सी चीज़ उससे रिप्लेस हो जाएगी। कुछ और सवाल कर लेते हैं। देखो दोस्तों, इसी तरह कोट का करते हैं। कोट के Integration को हम करते हैं यहाँ पर।
देखो दोस्तों, सवाल है Integration ऑफ कोट एक्स, ठीक है दोस्तों, इसमें भी बिल्कुल सेम मेथड, बिल्कुल सेम मेथड, ज्यादा हम सोचेंगे नहीं इसमें। ये हमारा cos x upon sine x और यहां पर dx, इसमें ये लेट करेंगे, let sine x equal to t और ये कितना हो जाएगा कोस एक्स डी एक्स बराबर डी टी। ठीक है दोस्तों, देन आई कितना हो जाएगा, आई तो ये कितना हो जाएगा cos x d x, cos x d x d t से रिप्लेस हुआ और हमारा साइन एक्स की जगह टी, तो इसका मतलब हो गया वन अपॉन टी और यहाँ पर डी टी, तो ये कितना हो जाएगा log t base e plus c. अब टी की वैल्यू रख देंगे तो आई बराबर कितना हो जाएगा log t की जगह कितना साइन एक्स प्लस सी। आशा करता हूं दोस्तों ये आपको समझ में आया होगा। इसी को अगर थोड़ा सा अगर हम और स्टैंडर्ड फॉर्म में ले जाएं, देखो कि वो हमसे इसका नहीं पूछेगा, वो हमसे इस टाइप का करके देगा, वो integration of cot a x plus b, बिल्कुल वही जो लास्ट टाइम मैंने कराया था। तो इसका कितना हो जाएगा भाई माइनस वन अपॉन ए और log sine a x plus b plus c. देखो अगर मैं यहाँ पे x की जगह a की जगह वन और b की जगह जीरो रख दूं, a की जगह वन b की जगह जीरो रख दूं तो हमें यही मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे यही ध्यान रखना है कि हमें चीजों को इस तरह से सब्स्टिट्यूट करना है कि क्या मानकर हमारी कौन सी चीज रिप्लेस हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये अभी मैं फार्मूले ही प्रूफ करवा रहा हूं, ज्यादा मैं कुछ नहीं करवा रहा, सिर्फ फार्मूले प्रूफ करवा रहा हूं। फार्मूले प्रूफ, प्रूफ करवाने पे मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि आपको ये समझ में आए कि प्रतिस्थापन विधि में क्या करते हैं, क्या हटाना है और उसकी जगह जो डिफरेंशियल हटा, अ, डिफरेंशियल होकर क्या लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, कुछ और क्वेश्चन करते हैं। देखो देखो दोस्तों हमने क्या काम करा, नेक्स्ट क्वेश्चन आई ये हो जाएगा सेक एक्स और डी एक्स। ध्यान से समझना है दोस्तों, मैंने आपको सेक स्क्वायर का Integration पढ़ाया है पहली ही क्लास में, जिसको मैंने स्टैंडर्ड का नाम दिया था, और वो अब है हमारे पास सेक एक्स, सेक स्क्वायर नहीं है, सेक एक्स। तो इसके लिए एक काम करेंगे, देखो हमने सेक एक्स, ध्यान देना, अगर मैं इसमें sec x plus tan x से भाग करूं और sec x plus tan x से ही गुणा, गुणा में भाग दोनों कर दिए तो <clears throat> अब भी सवाल पर कोई फर्क नहीं पड़ा। इसमें थोड़ी सी इसके अंदर गुणा करो तो ये हो जाएगा sec square x plus sec x into tan x, और नीचे बना हमारा sec x plus tan x और यहां पर डी एक्स। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं ये आपको समझ में आ रहा होगा। देखो दोस्तों अब हमें मानना है तो हम ये नीचे वाला मानते हैं, देखो क्या <coughs> तो let sec x plus tan x equal to t, तो ये कितना हो जाएगा, इसका डिफरेंशियल x के रिस्पेक्ट में करेंगे तो सेक एक्स का डिफरेंशियल कितना होगा भाई, sec x into tan x, और इसका कितना हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, और यहाँ पर डी एक्स बराबर डी टी। ठीक है दोस्तों, इसको अगर थोड़ा सा मैं इसको इधर करूं और इसको इधर करूं, यानी कि sec square x plus sec x into tan x, और यहाँ पर डी एक्स बराबर डी टी। तो देखो इसकी जगह तो टी आ गया, अब ये जो ऊपर वाली टर्म ही तो है ये यहां से यहां तक, देखो sec square x plus sec x tan x into d x, sec square x plus sec x tan x into d x बराबर डी टी। तो आई हमारा जो कन्वर्ट हुआ वो किसमें कन्वर्ट हुआ, वन अपॉन टी और इस पूरे की जगह डी टी। ठीक है दोस्तों, तो इसका वन अपॉन टी का हमें पता है लॉग टी बेस ई पर प्लस सी, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा लॉग टी, टी की जगह हमने क्या माना होता sec x plus tan x, तो ये हो जाएगा sec x plus tan x और प्लस सी। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। मैं फिर से बता दूं, मुझे सवाल में केवल ये जज करना है कि मुझे किसको मानना है, इसका कोई भी हिट एंड ट्रायल में कोई भी मेथड नहीं है इसका, ये प्रैक्टिस से आएगी बात। जब आप बार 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 प्रैक्टिस करोगे कि आपने अगर मान के चलो मेरे अनुसार आपने तीस सवाल भी इसके कर लिए, तीस से बीस सवाल भी अगर आपने कर लिए तो आपको पता लग जाएगा कि मुझे क्या मानना है और क्या मानकर ये रिप्लेस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब इसी सवाल को इस तरह याद ना कर कर, इसी क्वेश्चन को, इसी फार्मूले को इस तरह याद ना कर कर हम कैसे करेंगे, देखो हम करेंगे integration of sec a x plus b और यहाँ पर डी एक्स। तो कितना होगा ये वन अपॉन ए और यहाँ पर log कितना sec a x plus b और plus tan a x plus b और यहाँ पर डी एक्स प्लस सी इसमें डाल दें। Very very most important concept है, फार्मूला है, ठीक है। ये इस तरह से याद ना कर कर भाई सेक एक्स का डिफरेंशियल, सेक एक्स का Integration कितना होता है log sec x plus tan x, लेकिन इसको यही याद ना करके इसको ऐसे याद करो कि ए की जगह अगर मैं वन डाल दूं, बी की जगह जीरो डाल दूं, तो हमारा फार्मूला ये वाला अगर याद है तो यही हमें अपने आप मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं अगला। आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। ठीक है दोस्तों, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, शुरू करते हैं आगे। देखो अब हमारा केवल लास्ट बचा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो का लास्ट कॉन्सेप्ट, कौन सा, कोसेक का। ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ Integration ऑफ कोसेक एक्स और यहाँ पर dx। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल इसी में भी यही सोचेंगे। हमने क्या काम करा, cosec x divided by cosec x minus cot x और यहाँ पर cosec x minus cot x को हम क्या काम करेंगे, ऊपर नीचे इससे गुणा कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो हमने क्या काम करा, इसको अंदर मल्टीप्लाई करा तो ये हो जाएगा cosec square x minus cosec x into cot x upon cosec x minus cot x और यहाँ पर dx। ठीक है दोस्तों, तो इसमें फिर से ये नीचे वाले को मानेंगे, तो let cosec x minus cot x equal to t। ठीक है दोस्तों, इसका डिफरेंशियल कितना होगा, minus cosec x into cot x और इसका डिफरेंशियल कितना होगा, प्लस कोसेक स्क्वायर एक्स और यहाँ पर dx बराबर dt। ठीक है दोस्तों, तो <clears throat> यहाँ देखो दोस्तों, यहाँ पे एक बात ध्यान रखना, कोट एक्स का डिफरेंशियल होता है माइनस के कोसेक स्क्वायर एक्स। अब माइनस तो उससे मिला और माइनस ये रहा, तो तभी जाके ये प्लस हुआ। ठीक है, तो इसको अगर थोड़ा सा मैं एडजस्ट करूं तो cosec square x minus cosec x cot x और यहाँ पर dx बराबर dt। ठीक है दोस्तों, तो <clears throat> अब अब एक बात देखते हो, यहां पर तो t आ गया और ये वाला फंक्शन ये मिल गया भाई cosec square x minus cosec cot x dx ये रहा और इसकी जगह dt। तो i हमारा जो कन्वर्ट हुआ वन अपॉन टी और यहाँ पर dt। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं ये आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये कितना हो जाएगा, log t base e रहेगा और प्लस c, तो ये कितना हो जाएगा log t, t की जगह हम क्या डाल देंगे cosec x minus cot x। ठीक है दोस्तों, और यहां पर प्लस सी। ठीक है दोस्तों, फिर से जैसे ही पिछले सवाल में हमने करा था कि हमें इसका फार्मूला याद ना रखकर हमको किसका रखना चाहिए, integration of cosec a x plus b और यहां पर डी एक्स। तो वो कितना हो जाएगा one upon a log cosec a x plus b और minus cot a x plus b और प्लस सी। ठीक है दोस्तों, तो ये फार्मूला हमको याद होना चाहिए। आशा करता हूं आपको ये समझ में आ रहा होगा कि अगर मैं देखो यहां पे अगर हमें ये वाला फार्मूला प्राप्त करना है तो ए की जगह वन और बी की जगह जीरो डाल दो तो ये हमें अपने आप मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं आपको ये समझ में आ रहा होगा। शुरू बढ़ते हैं अगले फार्मूले की तरफ। देखो देखो एक और आता है, बड़ा ही अच्छा फार्मूला है, वन अपॉन ये होता है आई, क्या था वो, हाँ, a x plus b raise to the power n और यहाँ पर डी एक्स। ठीक, तो बिल्कुल सेम यही काम करेंगे हम। हम क्या काम करेंगे, ये जो ब्रैकेट के अंदर है इसको ही मानेंगे, let a x plus b equal to t. तो यहाँ पे ए डी एक्स बराबर डी टी, तो ए एक्स बराबर सॉरी डी एक्स बराबर डी टी बाई ए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आई कितना हो जाएगा, ये आई कितना हो जाएगा टी की पावर एन और यहाँ पे डी टी बाई ए, यानी कि वन अपॉन ए और <clears throat> टी की पावर एन और यहाँ पर डी टी। तो यह वन अपॉन ए और टी की पावर कितनी, n plus one upon n plus one, t की अब वैल्यू रख देंगे तो इसका Integration है, यानी कि आई बराबर कितना हो जाएगा हमारा, आई बराबर हो जाएगा वन अपॉन ए और यहाँ पर ए एक्स प्लस बी की power n plus one upon n plus one c. ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी है, मैं बार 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 इसी बात पे जोर दे रहा हूं कि आपको केवल इतना समझना है कि मुझे फंक्शन में मानना क्या है। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं कि थोड़ा सा आपको ये समझ में आने लगा होगा कि चीजें किस तरह से मानकर किस तरह से ये सब्स्टिट्यूट हो जाती हैं। ठीक है दोस्तों, देखो अ, अगले फार्मूले में देखते हैं। देखो नेक्स्ट फार्मूला कि अगर ये आ जाए, बिल्कुल सेम मेथड्स है, ए एक्स प्लस बी और यहाँ पर डी एक्स, तो अब मैं इसका डायरेक्ट लिखता हूं, यह होगा वन अपॉन ए ई की पावर ए एक्स प्लस बी और प्लस सी। नेक्स्ट अगर हमारे पास ये है ए की पावर, ए की पावर कितना, सपोज कुछ भी बी एक्स प्लस सी डाल दें यहाँ। ठीक है, तो फार्मूला याद रखना दोस्तों, ए की पावर एक्स का कितना होता है, ये होता है ए की power x upon log a base e. तो इसी पा-, इसी, इसी कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए हम इसको टी मानेंगे, तो ये कितना हो जाएगा वन अपॉन बी और ए की power b x plus c upon log a base e. ठीक है दोस्तों, तो ये इसका एक कॉन्सेप्ट है। इसी तरह से हमें और भी चीजें पता करेंगे कि फार्मूले, क्योंकि अभी ये डायरेक्ट फार्मूले मैंने आपको याद रखने हैं। ठीक है, अब जब सवाल आएंगे तो इन्हीं सवालों पे, इन्हीं फार्मूलों को यूज करते हुए हम डायरेक्ट सवाल में ये लगा दिया जाएगा। ठीक है, ये अलग से ड्राइव नहीं करे जाएंगे, ये फार्मूले हमको याद करने हैं। ठीक है दोस्तों, देखो आगे एक सवाल ले लेते हैं। दोस्तों आशा करता हूं कि ये मैंने जितने भी फार्मूले अभी तक आपको करा दिए हैं प्रतिस्थापन विधि पे, आपको ये समझ में आ गए होंगे। ठीक है, फिर भी आपका कोई कमेंट या कोई नया डाउट आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको हंड्रेड परसेंट अगली क्लास में मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आगे करते हैं, अब डायरेक्ट हम सवालों पे जाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, देखो पहला सवाल, पहला सवाल क्या था, देखो Integration of, Integration of cos x upon one plus sine x और यहाँ पर dx। ठीक है दोस्तों, ये एक सवाल है। ठीक है, अब इसको हमें इंटीग्रेट करना है तो सबसे पहले हमें क्या मानना है, हमें फंक्शन ही चुनना है कि डिफरेंशियल करने के बाद कौन सा आ सकता है। तो मैंने क्या काम करा, इसको माना जो ये अपॉन में है पूरे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे let one plus sine x equal to t, तो ये कितना हो जाएगा, इसका तो डिफरेंशियल जीरो, इसका डिफरेंशियल कितना, कोस एक्स और यहाँ पर डी एक्स बराबर डी टी। ठीक है दोस्तों, तो अब देखो कोस एक्स डी एक्स की जगह तो डी टी और इसकी जगह कितना, इसकी जगह आ जाएगा हमारा टी। तो यानी कि Integration अब जो बना हमारा वो बना, ये होगा वन अपॉन टी और यहाँ पर डी टी। तो ये कितना हो जाएगा, log t plus सी। तो ये कितना हो जाएगा, log one plus sine x plus c. तो ये दोस्तों इसका आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, तो यही इसी तरह से आपको चीजों को समझना है। ठीक है, एक, एक और कॉन्सेप्ट कि अगर Integration हमारा इस टाइम में इस टाइप में आ जाए one upon a x plus b. ठीक है दोस्तों, अभी एक बात मैंने आपको लास्ट वाले आर्टिकल में लिया, लास्ट अभी कुछ देर पहले एक चीज कराई थी कि अगर Integration हमें इसका करना है तो इसमें भी एक शर्त, जैसा मैंने पहली क्लास में ही आपको बताया, इसमें भी n जो है वो हमारा माइनस वन के बराबर नहीं हो सकता। लेकिन अगर इसी कॉन्सेप्ट को मैं यहाँ रखूं तो ये हमारा इसमें n क्या है, माइनस वन, तो इसमें माइनस वन जब भी होगा तो ये log में चला जाएगा। आपको याद होगा कि अगर मैं इसको रखूं कि वन अपॉन एक्स या x की पावर माइनस वन बिल्कुल हो गई, तो ये कितना हो जाएगा, log x। तो सेम यही कॉन्सेप्ट हम यहाँ लगाएंगे, लेकिन फार्मूला किस तरह से जनरेट होगा, वो इस तरह से होगा कि let a x plus b equal to t, तो यहाँ पर ए डी एक्स बराबर डी टी, तो a d x equal to d t upon a, तो I equal to one upon a one upon t और यहाँ पर डी टी, तो one upon a log t plus c, तो one upon a log a x plus b plus c. तो ये दोस्तों आपको याद रखना है कि one upon a x plus b का Integration कितना होता है, जो x के गुणांक में होगा वही अपॉन में आ जाता है, यानी कि one upon a, one upon a log और ये पूरा फंक्शन। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं ये आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, तो शुरू कर, बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ।
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सवाल है कि integration of e raise to the power x upon one plus e की पावर एक्स और यहाँ पर d x. Most most important सवाल है। इसी से एक मिलता जुलता सवाल यहाँ आता है, अ, देखो वो भी बहुत बढ़िया सवाल है। वो कहेगा वन अपॉन वन प्लस ई की पावर एक्स और डी एक्स। ठीक है, ये दो सवाल हैं, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल हैं। इसमें तीसरा सवाल भी अब हम ऐड कर लेते हैं। देखो क्या है वो, integration of e raise to the power x plus e raise to the power minus x upon e raise to the power x और minus e raise to the power x और यहाँ पर डी एक्स। तीनों ही सवाल में कॉन्सेप्ट एक लगेगा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। जब भी आएंगे ये सवाल तीन नंबर में आएंगे, तीन से चार नंबर में ये सवाल आते हैं, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल। तो देखते हैं, सबसे पहले इसको टैकल करते हैं। इसमें हम ये नीचे वाला मान लेते हैं, लेट वन प्लस ई की power x equal to t. अब जब इसको डिफरेंशिएट किया जाएगा तो ये होगा। ठीक है दोस्तों, अब एक बात समझते हैं कि ई की पावर एक्स डी एक्स की जगह तो डी टी आ जाएगा, तो आई बराबर कितना आ जाएगा हमारा डी टी अपॉन टी, तो यानी कि इंटीग्रल वन अपॉन टी और यहाँ पर डी टी, तो यानी कि लॉग टी और यहाँ पर हो जाएगा लॉग वन प्लस ई की पावर एक्स और प्लस सी। ये दोस्तों इसका आंसर है। फिर से यहाँ पर लिख देंगे, सी के बारे में मैं पहले बता चुका हूँ। सी को हम लिखेंगे कि सी हमारा एक समाकलन स्थिरांक है। ठीक है, अब देखो ये वाला करते हैं दोस्तों, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है। इसको मैं यहाँ लिख लेता हूँ क्योंकि इसके लिए मुझे जगह चाहिए। देखो सवाल है जी, I integration of one plus e raise to the power x और यहाँ पर डी एक्स। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना, ई की पावर माइनस एक्स से ऊपर नीचे गुणा कर दो, तो ई की पावर माइनस एक्स से ऊपर नीचे गुणा करी और यहाँ पर डी एक्स। तो यहाँ पर ई की पावर माइनस एक्स, देखो ये जब ये अंदर जाएगा ई की पावर माइनस एक्स और ये कितना हो जाएगा, और ई की पावर जीरो यानी कि वन, और ये हो जाएगा डी एक्स। ठीक है दोस्तों, फिर से इसमें ये नीचे वाले को मान लेते हैं लेट One plus e raise to the power minus x equal to t, तो ये हो जाएगा माइनस ई की पावर माइनस एक्स और यहाँ पर डी एक्स बराबर डी टी, तो ई की power minus x d x बराबर माइनस डी टी। सवाल में ऑब्जर्व करते हैं, देखो ई की पावर माइनस के एक्स डी एक्स बराबर कितना आ जाएगा माइनस के डी टी और इसकी जगह पूरा टी, तो आई बराबर हमारा कितना हो जाएगा, I stand for integration one upon t और यहाँ पर डी टी और वो भी माइनस, माइनस यहाँ लगा, तो ये माइनस के log t और प्लस सी, तो आई बराबर कितना आ जाएगा माइनस log और one plus e raise to the power minus x plus c. ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। ठीक है, फिर भी कोई कमेंट हो या कोई भी नया सवाल, कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसमें बिल्कुल यही मानेंगे हम नीचे वाला। ठीक है दोस्तों, देखो चलो यहीं से हो जाएगा ये। तो लेट ई की पावर x माइनस ई की power minus x equal to t, तो इसको डिफरेंशिएट करेंगे ई की पावर x और प्लस ई की पावर माइनस एक्स और यहाँ पर dx बराबर dt। ठीक है दोस्तों, तो इसकी जगह e की पावर x प्लस e की पावर माइनस के x dx की जगह तो dt ये रहा ऊपर मिल गया और यहाँ पे t, तो ये हो जाएगा integration of one upon t और यहाँ पर dt, तो ये हो जाएगा log t प्लस c, तो i बराबर log t की जगह कितना रख देंगे e की पावर x माइनस e की power minus x plus c। दोस्तों इसका आंसर है। ये तीन टाइप के क्वेश्चन वो बनाता है, ठीक है, इन तीन टाइप, इन तीन टाइप से अलग वो कोई भी क्वेश्चन नहीं बनाता, हार्डली बनाता है, लेकिन हमें उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना। ये very very most important question है। ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं आगे क्वेश्चन, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बढ़ते हैं आगे। देखो आगे सवाल है, बहुत अच्छा सवाल।
क्या था जी, आई Integration ऑफ ई की पावर x और यहाँ one plus x upon sine x e की पावर x और यहाँ पर d x. Very very most important, ठीक है। इसमें कॉन्सेप्ट भी सीखेंगे, ठीक है, कि कॉन्सेप्ट एग्जैक्टली क्या करवाना चाह रहा है हमसे, ठीक है, और यहाँ पे सवाल को करने का तरीका भी है। जब भी आएगा सवाल लॉन्ग क्वेश्चन का ही सवाल है, ठीक है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो देखो, बल्कि इसे ऐसा करो, ये होगा साइन स्क्वायर, ये होगा sine square x e raise to the power x, ठीक है। तो शुरू करते हैं, लेट एक्स ई की power x equal to t, ठीक है दोस्तों। तो डिफरेंशियल करेंगे, डिफरेंशियल हमने इसका x के रेस्पेक्ट में मैंने कहा था कि डिफरेंशियल किया जाता है और यहाँ पर dt। तो दो फंक्शन गुणा में है तो पहले फंक्शन को रखेंगे इसका डिफरेंशियल प्लस दूसरे फंक्शन को रखेंगे और इसका डिफरेंशियल, और यहाँ हो जाएगा dt upon d x. तो ये कितना हो जाएगा x e raise to the power x और यहाँ पर e raise to the power x और यहाँ पर dt upon d x, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से e की पावर x कॉमन करो और यहाँ वन प्लस एक्स रहा और इस dx को इधर और यहाँ पर dt। देखो फाइनल हम यहाँ पर इस कंक्लूजन पर पहुंचे कि जहां x e की पावर x है वहां तो t रख दो, यहाँ रखेंगे, और जहां ये वाला है e की power x into one plus x और dx, e की power x one plus x d x की जगह dt रख देंगे। तो i हमारा जो कन्वर्ट हुआ वो ये हुआ कि one upon one upon sine square t और यहां पर dt, ठीक है दोस्तों, ये हमारा कन्वर्ट हुआ। तो यहां पर ये कितना हो जाएगा कोसेक स्क्वायर टी और यहां पर dt। तो यहां पर कितना हो जाएगा ये माइनस के कोट टी प्लस सी, ठीक है दोस्तों। तो ये हो जाएगा माइनस कोट और टी की जगह कितना रख देंगे हम, यहां रख देंगे x e raise to the power x plus c. ये इसका फाइनल आंसर है, ठीक है दोस्तों। अगर यहाँ पे स्क्वायर ना लगा होता तो ये कितना होता है कोस टी और कोसेक टी, और कोसेक टी का अभी मैंने बताया कोसेक टी का Integration कितना होता है लॉग, लॉग ब्रैकेट में cos t minus cot t, ठीक है। आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। शुरू करते हैं आगे। देखो एक क्वेश्चन हो रहा है, चलो ये आपके लिए है, एच डब्ल्यू में लाना करके क्या था ये क्वेश्चन, वो ये होगा e की पावर x प्लस वन और x प्लस e की पावर x डी एक्स, ठीक है, ये आप लाना करके।
बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन, या एक और, एक और लाना, ये होता है कितना cot x upon log sine x. ये आए हुए क्वेश्चन है दोनों ही, ठीक है दोस्तों, ये आए हुए क्वेश्चन है, इनको घर पे ट्राई करना, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, ठीक है। शुरू करते हैं आगे। देखो देखो दोस्तों, क्वेश्चन है क्या कि integration of cos x minus x sine x upon x cos x और यहाँ पर dx, ठीक है दोस्तों। तो इसको हमें इंटीग्रेट करना है। देखो ये दो तरीके से हो जाएगा, ठीक है। पहला तरीका देखो, पहले तरीके में हमने क्या काम करा, इस नीचे वाले को मानेंगे लेट x cos x बराबर t, तो ये हो जाएगा x, इसकी जगह कितना रख दूंगा, कोस की जगह माइनस साइन एक्स, ठीक है, और कोस की जगह कोस को ऐसे रखेंगे और वन का इंटीग्रेशन, x का Integration one, sorry differential one, और यहाँ पर dx बराबर dt। तो ये कितना हो जाएगा हमारा भाई cos x minus x sine x और यहाँ पर dx बराबर dt, ठीक है दोस्तों। तो x cos x की जगह तो t और cos x minus x sine x की जगह और dx की जगह dt, तो यानी कि i हमारा कितना हुआ वन अपॉन टी और यहाँ पर dt। दोस्तों आशा करता हूं आपको ये समझ में आ रहा होगा। तो ये कितना हो जाएगा log, log कितना t प्लस c, तो यानी कि ये कितना हो जाएगा log और t की जगह कितना रख, रखा जाएगा x cos x plus c, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर c को लिख देंगे, c जहां नियतांक है, समाकलन नियतांक है, ठीक है। अब देखो इसका सेकंड मेथड, सेकंड मेथड ये सब्स्टिट्यूशन बाय सब्स्टिट्यूशन मेथड से हुआ। अब इसको अगर मैं बिल्कुल एलिमिनेट में, मतलब जो पहले एलिमेंट्री मेथड से करूं, प्रारंभिक जो मैंने बताया थी प्रारंभिक क्लासों में, यानी शुरुआती क्लासों में जो मैंने तरीका बताया था उसके अकॉर्डिंग करें तो देखो क्या बनेगा ये I इक्वल्स टू इसको उसको इसकी जगह यानी कि integration of cos x upon x cos x minus x sine x upon x cos x, ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर डी एक्स, इस x से x कैंसिल, इस cos से cos कैंसिल, तो ये कितना हो जाएगा वन अपॉन एक्स और ये कितना हो जाएगा साइन बटे कोस यानी कि टेन। अब क्योंकि हमारे दो फंक्शन हो गए जो डिफरेंस में है तो अलग अलग हो जाएगा इनका, तो यहाँ पे one upon x d x और यहाँ पर टेन एक्स डी एक्स, ठीक है दोस्तों। तो इसका कितना होगा log x, और यहाँ पे अभी मैंने बताया इसका कितना हो जाएगा टेन का log sec x, ठीक है, या प्लस या इसको ऐसे कर लो माइनस कितना कोस एक्स, ठीक है दोस्तों। तो ये कितना हो जाएगा log x और ये प्लस log cos x, ठीक है। log की प्रॉपर्टी होती है एक log m plus log n, तो ये होता है log m n, तो इसी फार्मूले को यूज करते हुए इन दोनों की गुणा हो जाएगी, यानी कि log x cos x, और बेस कितना है यहाँ पर e, ठीक है दोस्तों। तो ये इसका आंसर, ठीक है दोस्तों। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। आज की क्लास में मैंने जितना भी पढ़ाया आपको समझ में आया होगा। फिर भी आपके कोई डाउट या कोई नया सवाल है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। चैनल को जरूर SUSCRIBE करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले आपको आपके लिए अच्छा करने का। ओके सर, धन्यवाद।